कहीं जीत बाकी है, कहीं हार बाकी है, अभी तो ज़िंदगी का सार बाकी है। यहाँ से चलना शुरू किया है मंजिल के लिए, ये तो एक पन्ना है, अभी पूरी किताब बाकी है। नमस्कार साथियों, मैं योगेश आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Study Alert पे। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो आपकी special BSTC की जो एग्जाम है वो कब तक होगी, क्योंकि मेरे पास काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट आ रहे हैं कि सर जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो तो चली गई है, ठीक है, बोल रहे हैं कि इकतीस जुलाई तो चली गई है, अब हमारी जो एग्जाम है वो कब तक होगी, ठीक है। हम आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आपकी जो परीक्षा है, ठीक है, special BSTC 2022 की जो परीक्षा है वो कब तक होगी, ठीक है, क्या आपकी एग्जाम डेट रहने वाली है। और उसके बाद सबसे मेन डाउट रहता है आपका कि एडमिट कार्ड कब तक आएंगे, ठीक है, एडमिट कार्ड भी कब तक आएंगे, यानी इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड मैं आपको बता दूंगा आज की इस वीडियो में। एक तो आपकी एडमिट कार्ड से रिलेटेड बात करेंगे और दूसरी बात करेंगे कि आपकी परीक्षा कब तक होगी, यानी इन दो टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं। तो थोड़ा सा इस वीडियो को आपको लगभग ये पाँच से सात मिनट का वीडियो होगा, ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुनिए। तो इस वीडियो को पूरा देखना है। और जो न्यू स्टूडेंट है उनको मैं एक बार बताना चाहता हूँ, अगर आप Study Alert पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो आपको दो प्लेलिस्ट मिलेगी, ठीक है। एक तो special BSTC 2022 के नाम से, उसमें तीन वीडियो है। एक वीडियो में तो आपका सिलेबस बताया गया है, एक में आपको बताया गया कि आपको तैयारी कैसे करनी है, और एक में ऐसा बताया गया कि आपका पेपर कैसा होगा, कितने नंबर का पेपर आएगा, कितने नंबर लाने हैं, यानी एक पेपर से रिलेटेड है। यानी मैंने जो special BSTC 2022 के नाम से वो जो प्लेलिस्ट बना रखी है उसमें ये तीनों वीडियो हैं। ये तीनों वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इन तीनों वीडियो को आपको अत्यावश्यक देखना है। और जो रही बात मॉडल पेपर की, तो मैं आपको मॉडल पेपर प्रोवाइड करवा रहा हूँ, और एक आपकी जो मॉडल पेपर की प्लेलिस्ट है वो भी बना दिया है, ठीक है। दोनों प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, तो आप दोनों प्लेलिस्ट को देख सकते हो, ठीक है। वहीं पे जो न्यू स्टूडेंट है उनको एक बार मैं फिर से बताना चाहता हूं कि अगर आप Study Alert पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको special BSTC की जो तैयारी है वो करवाई जा रही है, ठीक है। एकदम मिशन है, अस्सी पार का मिशन है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपको रोजाना दो क्लास प्रोवाइड करवाई जा रही है, ठीक है। डेली मैं आपको दो क्लासें दे रहा हूँ, तो आपका सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, जल्दी से कर लीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आज हम बात करने वाले हैं कि आपकी एग्जाम डेट क्या रह सकती है, आपकी परीक्षा तिथि क्या रह सकती है। तो चलिए शुरू कर देते हैं। और हम आज के इस वीडियो में यह भी बता देंगे कि आपके एडमिट कार्ड कब तक आएंगे। तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस वीडियो पर हमारा लाइक का टारगेट रहेगा पाँच सौ लाइक का, तो आप जल्दी से लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे मैं सबसे पहले बता दूँ कि आपकी फॉर्म की लास्ट डेट तो थी इकतीस जुलाई, ठीक है। इकतीस जुलाई तक आपके फॉर्म भरवा लिए गए, अब आगे आपकी डेट नहीं बढ़ेगी, ठीक है। यहाँ पे मेरी बात नोट कर लीजिए, नब्बे परसेंट लिख के दे रहा हूँ, चांस है, ठीक है, नब्बे परसेंट चांस है कि अब आपकी डेट है बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगी, क्योंकि दस दिन वैसे भी बढ़ा दिए गए, अब आपकी डेट नहीं बढ़ेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब हम बात करने वाले हैं कि आपकी जो एग्जाम है वो कब तक हो सकती है, ठीक है, एग्जाम कब तक कंडक्ट करवाई जा सकती है। तो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, आपकी एग्जाम होगी दस से पंद्रह अगस्त के मध्य मध्य, ठीक है, दस के पंद्रह अगस्त के मध्य आपकी एग्जाम कंडक्ट करवाई जाएगी, ठीक है। एक बात और बता दूं, दो दिन के अंदर आपकी एग्जाम होने वाली है, ठीक है, दो दिन के यानी दो दिन तक आपका पेपर चलेगा, ठीक है, ऑनलाइन आपका एग्जाम होने वाला है, ये तो आपको भी पता है, ओके। तो उसके बाद हम बात करें कि आपके एग्जाम मैंने बता दिया कि दस से आप मान सकते हो सत्रह या फिर पंद्रह, ठीक है, दस से सत्रह मान लीजिए, तो दस से सत्रह तारीख तक आपकी एग्जाम कभी भी कंडक्ट करवाई जा सकती है। यानी हमारे पास अब पंद्रह दिन है, तो हमें पंद्रह दिन में जमकर तैयारी करनी है। वो तैयारी आपको कहाँ मिलेगी, Study Alert पे मिलेगी, तो आप Study Alert को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बात कर लेते हैं कि एडमिट कार्ड कब तक आएंगे। अब उसके बाद हमारा मेन टॉपिक रहता है कि एडमिट कार्ड कब तक आएंगे। तो एडमिट कार्ड मैं आपको बता दूं, आपकी परीक्षा हो रही है, ठीक है, आपकी परीक्षा मान लीजिए पंद्रह तारीख को हो रही है, ठीक है, पंद्रह और सोलह अगर आपकी परीक्षा हो रही है तो एडमिट कार्ड में हमेशा क्या होती है कि सात दिन पूर्व एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाते हैं, ठीक है, सात दिन पूर्व आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे, ठीक है। तो बता देता हूं कि आपके सात दिन पूर्व यानी मेरे हिसाब से पाँच से सात के अंदर अंदर, ठीक है, पाँच या फिर सात अगस्त तक आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। कहने का मेरा मतलब मतलब है कि सात अगस्त तक आपके एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे, ठीक है, सात अगस्त तक आपके एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे, आपको बिल्कुल भी चिंता लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Study Alert पे आपको जमकर तैयारी करवाई जाएगी और आपको सिलेबस तैयारी कैसे करनी है, पेपर कैसा आएगा, अगर वो वीडियो देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। अगर आपको मॉडल पेपर देखना है तब आपको special bstc की मॉडल पेपर की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, ठीक है। और रही बात एग्जाम डेट और जो आपकी जो परीक्षा तिथि है वो अब जल्द ही घोषित की जाएगी। यहाँ पे अब मेरे हिसाब से विभाग जल्द ही नोटिफिकेशन जारी करेगा आपकी परीक्षा तिथि का, यानी एक या फिर दो दिन में अब आपकी परीक्षा तिथि जारी कर दी जाएगी, ठीक है, परीक्षा तिथि घोषित कर दी जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट अपडेट तेईस तारीख का है, ठीक है, तेईस यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लास्ट अपडेट तेईस तारीख है, उसके बाद अपडेट नहीं है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अब आप मान लीजिए मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए, आपकी अब एक या फिर दो दिन में, ठीक है, एक या फिर दो दिन में एग्जाम डेट घोषित कर दी जाएगी और आपको बता दिया जाएगा कि आपकी परीक्षा इस तारीख को होगी और आपके एडमिट कार्ड इस तारीख को आएंगे, ठीक है। तो अब आपको जल्दी से इंतजार खत्म होने वाला है आपका और आपको बता दिया जाएगा। और अब आपको करना क्या, अंतिम दस दिनों में अच्छी तरीके से आपको तैयारी करनी है, तो वो आपको Study Alert पे करवाई जा रही है, तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और मैं एक बात बता देता हूँ, आपकी जो एग्जाम है फिर से बता रहा हूँ कि पंद्रह तक हो सकती है, ठीक है, पंद्रह अगस्त के समथिंग या तो सत्रह तक हो सकती है या फिर तेरह चौदह, इस हिसाब से आपकी एग्जाम कंडक्ट करवाई जा सकती है। ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ठीक है, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, आपको दस दिन और दिए जाएंगे बस, और आपके एडमिट कार्ड है एग्जाम से सात दिन पूर्व जारी कर दिए जाएंगे। अब जल्दी विभाग नया नोटिस जारी करेगा और उसमें आपकी एग्जाम डेट और आपकी एडमिट कार्ड की डेट, वो सारी डिटेल्स आपको उसमें मिल जाएगी। मेरे हिसाब से अब आगे फॉर्म की डेट तो बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगी, ठीक है, फॉर्म की डेट तो सौ में से सौ परसेंट है कि आगे नहीं बढ़ेगी। और उसके बाद क्या है कि रही बात वो आपकी परीक्षा तिथि और जो एडमिट कार्ड की उनकी जो तिथियां हैं यानी जो डेट है वो भी अब जल्द ही जारी होने वाली है। तो धन्यवाद, बनी रहिए Study Alert के साथ। जब भी कोई आपकी special BSTC exam से रिलेटेड जो भी न्यूज़ या फिर जो भी अपडेट आएगी तो मैं आपके बीच में सबसे पहले वीडियो बनाकर जरूर लेकर आऊँगा। तो बनी रहिए Study Alert के साथ। Like share subscribe Study Alert, धन्यवाद। और आप मॉडल पेपर देखना चाहो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। हमारा मॉडल पेपर का टाइम रहेगा, एक तो आपको छः बजे हमारी क्लास रहेगी, एक तो छः बजे, ठीक है, ध्यान से सुन लेना, एक हमारी क्लास रहेगी नौ बजे, दो क्लास होती है रोजाना, ठीक है, रोजाना दो क्लास होती है, तो आपको दोनों में जुड़ जाना है। तो बने रहिए चैनल के साथ, धन्यवाद।